AskGanesha की भविष्यवाणी है कि वर्ष 2015 में Mithun राशि के महानुभावों के जो भी कार्य रुके हुए होंगे वे पूर्ण होने की संभावना होगी। जीवन में विशेष परिवर्तन आने की भी संभावना है। आपकी महत्वाकांक्षाएं, विचार, कार्य और संकल्प एक विशेष उद्देश्य की ओर आकर्षित होंगे। आपके वर्ष के कुछ दिन कष्टदायक भी हो सकते हैं, जिसमें आपको धीरज से काम लेना होगा और शांति से रहना होगा। जीवन के प्रभाव में आने वाले तथ्य के बारे में कोई अंधविश्वास व रूढ़िवादिता संबंधी विचारधारा न रखें, तभी यह वर्ष आपके जीवन में आनंद देने के लिए सहायक सिद्ध होगा। ग्रहों की दशाएं आपके जीवन में संकल्पों को प्राथमिकता देते हुए सहायता करेंगी। ध्यान रहे कि आप अपने संकल्पों और योजनाओं को न भूलें। वर्ष के आखिरी माहों में आपके लिए समय शुभ ही शुभ होगा और आपका भाग्य ज्वलंत रहेगा। आपको अपने अधिकारियों और सहपाठियों से स्नेह के साथ कार्य का अनुभव जानना होगा। आपका व्यावसायिक समय अत्यंत कार्यसूची से भरा रहेगा। ग्रहों की दशा आपको अनेक सामान्य कार्यों के साथ साथ लंबी योजनाओं और अनेक विचार करने में सहायता करेगी। वर्ष के अंत में आप प्रगति के रास्ते पर रहेंगे और आपकी मेहनत सामने दिखनी चाहिए। इस वर्ष आपके संबंध नए-नए मुकामों पर हो सकते हैं, इसीलिए आप आपसी प्रेम के लाभों का आनंद ले सकते हैं। आपके जीवन में प्रेम स्थिर होगा। सामान्य तौर पर जीवन और संबंध के प्रति आप आशावादी दृष्टिकोण रखेंगे। जो अभी विवाहित हैं उनके संबंध आशावादी होंगे और जो अकेले हैं उनके जीवन में नया जोश और जीवन साथी मिलने के आसार होंगे। सफलता आपके मार्ग में होगी। आपकी आर्थिक स्थिति में भी बदलाव आ सकता है। लंबी अवधि के लिए आप वित्तीय संबंधी मामलों में सोच विचार करेंगे। आपको सुनिश्चित भी करना होगा कि आप अपना कमाया हुआ धन इधर-उधर बेफिजूल कार्यों में खर्च न कर दें। अपनी धनराशि को सुरक्षित रखें और कानूनी बातों और परेशानी से बचें। केवल आपका परिश्रम ही आपको वित्तीय लाभ प्राप्त कराएगा और आप उसमें सफलता प्राप्त करेंगे।
शारीरिक, मानसिक और आत्मिक दृष्टि से वर्ष के पहले माह में आपका स्वास्थ्य कुछ सही नहीं रहने की संभावना है। चिकित्सक की राय लें, आराम करें और पूजा में अपना मन लगाएं। अपने शारीरिक, मानसिक और आत्मिक विकास को बढ़ावा दें। वर्ष के मध्य के बाद आप स्वस्थ और प्रसन्न रहेंगे। आप झगड़े फसाद आदि से दूर रहें और अपनी कुछ भावनाओं को काबू में रखें, नहीं तो ये आपकी खुशी में बाधक हो सकते हैं। स्वास्थ्य के लिए अपना खान पान और रहन सहन सही प्रकार से रखें। 2015 में आप परिश्रम से न घबराएं। इस वर्ष का भविष्य विद्यार्थियों के लिए शुभ परिणामों को लेकर आएगा। अपने कामकाज में आपको कुछ अलग से परिश्रम करना होगा। आपके व्यवसाय में भी कुछ बदलाव आ सकता है, जिससे सुंदर योग बन सकते हैं। प्रेम प्रसंगों के लिए भी यह साल अच्छा रहेगा। अगर आपको कोई पुरानी बीमारी हो तो उसमें भी सुधार होगा। आपको इस वर्ष धन संपत्ति और यश वैभव दोनों मिलने की संभावना है। 2015 वर्ष में आपकी कुछ विशेष नई योजनाएं भी होंगी, जिसमें आपको पूर्ण सफलता मिलेगी और बहुत सारे शुभ परिणामों का संदेश भी आपको मिल पाएगा। परिश्रम पर विशेष ध्यान दें। मातृशक्ति कन्याओं की सेवा आपके लिए उचित रहेगी। श्री हनुमत पूजा, श्री सत्यनारायण भगवान पूजा और श्री लक्ष्मी या कुबेर पूजा से आपकी सभी मनोकामनाएं पूर्ण होने में सहायक होंगी। AskGanesha के सभी ग्राहकों को हमारा सहृदय धन्यवाद है और हम आपके उज्जवल एवं सुखमय भविष्य की कामना करते हैं। हम आपको यह भी विश्वास दिलाते हैं कि भविष्य में भी आपको सटीक एवं उच्चतम सेवाएं प्रदान करते रहेंगे।